आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं रत्नेश सोनी। पहले मुख्य समाचार। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान सहित कई मंत्रियों ने आज नामांकन पत्र दाखिल किए। भाजपा की दूसरी लिस्ट में सत्रह और उम्मीदवार घोषित। कांग्रेस की ओर से नेता प्रतिपक्ष अजय सिंह सहित कई प्रमुख नेताओं ने भरे पर्चे। मुरैना ज़िले में पुलिस ने एक वाहन से तीन करोड़ से अधिक रुपए जब्त किए। राजभवन कल से तीन दिनों के लिए आम नागरिकों के लिए खुला रहेगा। और धनतेरस के मौके पर आज बाजारों में उमड़ी भीड़, लोगों ने की जमकर खरीदारी। अब समाचार विस्तार से। प्रदेश में आगामी विधानसभा चुनाव के लिए आज मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बुधनी सीट से अपना नामांकन पत्र दाखिल किया। श्री चौहान आज सुबह भोपाल से अपने गाँव जैत पहुँचे, जहाँ उन्होंने कुलदेवी और माँ नर्मदा का पूजन अर्चन के बाद सलकनपुर पहुंचकर देवी माँ के दर्शन किए। इसके बाद दोपहर को बुधनी निर्वाचन कार्यालय में निर्वाचन अधिकारी के समक्ष अपना नामांकन पत्र दाखिल किया। मुख्यमंत्री ने चुनावी सभा को भी संबोधित किया। आज प्रमुख उम्मीदवारों में मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने दतिया सीट से खेल मंत्री यशोधरा राजे सिंधिया ने शिवपुरी, मंत्री विजय शाह ने खंडवा की हरसूद सीट से अपने अपने नामांकन पत्र दाखिल किए। इसी प्रकार भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष प्रभात झा की मौजूदगी में अलीराजपुर और जोबट सीटों पर भाजपा प्रत्याशियों ने नामांकन पत्र दाखिल कर दिए हैं। वहीं कांग्रेस केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र, कृपया से दोबारा सुन लें। वहीं केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान दतिया से में नरोत्तम मिश्रा के नामांकन पत्र दाखिल कराने की प्रक्रिया में शामिल थे। भाजपा प्रत्याशी देवेंद्र वर्मा ने खंडवा से चेतन कश्यप ने रतलाम से और पंधाना से राम दांगोरे ने अपने अपने नामांकन पत्र दाखिल किए। गुना ज़िले की राघोगढ़ विधानसभा सीट से भाजपा के भूपेंद्र रघुवंशी और चाचौड़ा विधानसभा सीट से ममता मीना ने अपना पर्चा दाखिल किया। वहीं नेता प्रतिपक्ष अजय सिंह ने चुरहट विधानसभा से पर्चा दाखिल किया। राघोगढ़ सीट से जयवर्धन सिंह और चाचौड़ा से लक्ष्मण सिंह ने भी अपने पर्चे दाखिल किए। जयवर्धन सिंह पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह के बेटे हैं, जबकि लक्ष्मण सिंह उनके भाई हैं। हमारे अनूपपुर संवाददाता ने बताया कि अनूपपुर विधानसभा सीट से कांग्रेस प्रदेश उपाध्यक्ष बिसाहू लाल सिंह ने अपना नामांकन पत्र दाखिल किया। हमारे संवाददाता ने बताया कि बांधवगढ़ सीट से भाजपा के शिवनारायण सिंह और कांग्रेस की श्रीमती सावित्री सिंह और मानपुर से बसपा की श्रीमती रेखा कोल ने नामांकन पत्र दाखिल किया।
आगरमालवा ज़िले की आगर आरक्षित सीट से भाजपा के सांसद मनोहर ऊंटवाल और कांग्रेस के रामलाल मालवीय ने नामांकन पत्र दाखिल किया। वहीं सुसनेर सीट से भाजपा से मुरलीधर पाटीदार और कांग्रेस के महेंद्र सिंह परिहार ने पर्चा दाखिल किए। कटनी ज़िले की विजय राघवगढ़ सीट से भाजपा प्रत्याशी और प्रदेश के मंत्री संजय पाठक और इसी सीट से कांग्रेस की पद्मा शुक्ला, बहोरीबंद सीट से कांग्रेस प्रत्याशी कुंवर सौरभ सिंह ने अपने अपने नामांकन पत्र दाखिल किए। रायसेन ज़िले की उदयपुरा सीट से भाजपा के रामकिशन पटेल और कांग्रेस के देवेंद्र सिंह ने पर्चे दाखिल किए। सांची सीट से भाजपा के मुदित शेजवार और कांग्रेस के रघुराम चौधरी और सिलवानी सीट से कांग्रेस के देवेंद्र पटेल ने पर्चे दाखिल किए। छतरपुर ज़िले की बिजावर विधानसभा सीट से कांग्रेस के शंकर प्रताप सिंह, महाराजपुर विधानसभा सीट से भाजपा के मानवेंद्र सिंह और कांग्रेस के नीरज दीक्षित ने अपना नामांकन पत्र दाखिल किया। अशोकनगर ज़िले की मुंगावली सीट से भाजपा के केपी यादव ने अपना पर्चा दाखिल किया। राज्य विधानसभा चुनाव के लिए 28 नवंबर को मतदान होगा। वहीं चुनाव प्रचार की तैयारियों के बीच भाजपा प्रदेश अध्यक्ष एवं सांसद राकेश सिंह, संगठन महामंत्री सुहास भगत, प्रदेश संगठन मंत्री अतुल राय ने आज धनतेरस पर पार्टी के भोपाल स्थित प्रदेश मुख्यालय पंडित दीनदयाल उपाध्याय परिसर में भगवान धन्वंतरी की पूजा अर्चना की। भारतीय जनता पार्टी ने मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए आज अपने प्रत्याशियों की दूसरी सूची जारी की। इस सूची में सत्रह उम्मीदवारों के नाम हैं। आज जारी सूची में पाँच विधायकों के टिकट काटे गए हैं। वहीं दो महिलाओं को भी टिकट दिए गए हैं। इससे भाजपा में कुल अठारह महिला उम्मीदवार हो गई हैं। सूची में जबलपुर उत्तर से शरद जैन, जबलपुर पश्चिम से हरेंद्रजीत सिंह बब्बू, बासोदा से लीना संजय जैन, उज्जैन दक्षिण से मोहन यादव को टिकट दी गई है। पार्टी ने स्वास्थ्य राज्य मंत्री निर्मला भूरिया को पेटलावद से मैदान में उतारा है। हालाँकि दूसरी सूची में भी इंदौर तथा गोविंदपुरा जैसे चर्चित क्षेत्रों के लिए उम्मीदवार घोषित नहीं किए गए हैं। इस सूची को मिलाकर भाजपा ने अब तक 230 विधानसभा क्षेत्रों में से एक सौ तिरानवे उम्मीदवारों के नाम घोषित कर दिए हैं। वहीं प्रमुख विपक्षी दल कांग्रेस ने अब तक एक सौ इकहत्तर उम्मीदवारों की घोषणा की है। मतदाता जागरूकता अभियान के तहत आगरमालवा में पुलिस विभाग भी विशेष अभियान चला रहा है, जिससे मतदाता भयमुक्त होकर अपने मताधिकार का प्रयोग कर सकें। अधिक जानकारी दे रहे हैं हमारे आगरमालवा संवाददाता महेश शर्मा।
चुनाव आयोग की मंशा अनुसार विधानसभा निर्वाचन में शत प्रतिशत मतदान हो, इसके लिए आगर मालवा पुलिस विभाग भी अभियान चलाकर यह प्रयास करेगी कि मतदाता भयमुक्त होकर अधिक से अधिक मतदान कर सके। इसके लिए पुलिस विभाग के वाहनों में फ्लेक्स लगाकर हाट बाजारों में घुमाया जाएगा तथा चुनिंदा स्थानों पर वाहनों को रोककर लोगों को अधिक से अधिक मतदान करने का आग्रह करते हुए यह बताया जाएगा कि मतदान आपका अधिकार है, आप बिना भय व प्रलोभन के मतदान करें। वहीं चुनिंदा स्थानों पर जब पुलिस वाहन खड़े होंगे तब आमजन पुलिसकर्मियों के साथ सेल्फी भी ले सकेंगे। इस दौरान पुलिसकर्मी उनसे मतदान अवश्य करने की अपील भी करेंगे। कुछ पुलिस वाहनों में ऑडियो बजाकर भी लोगों को मतदान करने के लिए प्रेरित किया जाएगा। वहीं इन ऑडियो सिस्टम से मतदान से जुड़े नारे भी बजाए जाएँगे। प्रादेशिक समाचार के लिए आगर मालवा से मैं महेश शर्मा।
विधानसभा चुनाव को देखते हुए चलाए जा रहे तलाशी अभियान के दौरान आज मुरैना पुलिस ने आगरा जा रहे एक वाहन से तीन करोड़ रुपए से ज़्यादा की रकम जब्त की है। जब्त राशि को ग्वालियर निर्वाचन अधिकारी के सुपुर्द कर दिया गया है। चुनाव को देखते हुए आगरमालवा में कल पुलिस अधीक्षक कार्यालय में अधिकारियों की बैठक हुई। एसपी मनोज कुमार ने अवैध हथियारों, मादक पदार्थों और अवैध शराब ले जाने वाले और संदिग्ध लोगों पर निगरानी रखने और ज़रूरी कार्यवाही करने के निर्देश दिए। उन्होंने पुलिस अधिकारियों को संवेदनशील मतदान केंद्रों पर भी नज़र रखने के निर्देश दिए हैं। विधानसभा चुनाव में बड़वानी ज़िले की राजपुर विधानसभा सीट से भारतीय जनता पार्टी की घोषित प्रत्याशी और पूर्व राज्यमंत्री देवी सिंह पटेल का दिल का दौरा पड़ने से आज सुबह निधन हो गया। वे छियासठ साल के थे। कल रात सीने में दर्द होने की शिकायत के बाद उन्हें राजपुर सरकारी अस्पताल में भर्ती कराया गया था। श्री पटेल उमा भारती सरकार में मंत्री थे। वे चार बार विधायक चुने गए थे और अंजड़ सीट से तीन बार विधायक चुने गए थे। उनका अंतिम संस्कार कल शाम किया जाएगा। प्रादेशिक समाचार आकाशवाणी भोपाल से प्रसारित किए जा रहे हैं। ताज़ा समाचार जानने के लिए आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर लॉग इन करें। इसके अलावा प्रादेशिक समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। राज्यपाल श्रीमती आनंदीबेन पटेल के निर्देश पर राजभवन कल से 8 नवंबर तक आम लोगों के भ्रमण के लिए शाम चार बजे से रात नौ बजे तक खुला रहेगा। राज्यपाल श्रीमती पटेल 8 नवंबर को सुबह 11 बजे से दोपहर 12 बजे तक आम लोगों से मुलाकात करेंगी। वहीं राजभवन में दीपावली के अवसर पर पर्यटन स्थल के फोटोग्राफ की प्रदर्शनी तथा आकर्षक रोशनी की जाएगी। शिवपुरी ज़िले में मतदाताओं को जागरूक करने के लिए विभिन्न जागरूकता अभियान चलाए जा रहे हैं। अधिक जानकारी दे रहे हैं हमारे शिवपुरी संवाददाता रंजीत गुप्ता।
जिला निर्वाचन कार्यालय के माध्यम से मतदाताओं को विभिन्न माध्यमों से मताधिकार का महत्व बताते हुए उन्हें ज्यादा से ज्यादा मताधिकार करने के लिए प्रेरित किया जा रहा है। इस कड़ी में गाँव में जन जागरूकता कार्यक्रम जैसे रैली, नुक्कड़ नाटक, कार्यशालाओं का आयोजन किया जा रहा है। साथ ही शहरों में स्कूल और कॉलेजों में यूथ चला बूथ कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है, जिसमें युवा मतदाताओं को मतदान का महत्व बताया जा रहा है। साथ ही स्कूलों में छात्रों को यह बताया जा रहा है कि वे अपने आसपास के लोगों को मतदान के लिए प्रेरित करें। महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के लिए जिले में पैंसठ पिंक बूथ बनाए गए हैं। यहाँ पर महिला कर्मचारी व अधिकारी मतदान प्रक्रिया को संपादित कराएँगे। इनके प्रथम चरण का प्रशिक्षण का काम पूरा हो चुका है। जिले में पाँच विधानसभा सीटों के लिए आगामी 28 नवंबर को मतदान होना है। जिले में निष्पक्ष व शांतिपूर्ण मतदान को लेकर प्रशासनिक तैयारियाँ जारी हैं। भारत निर्वाचन आयोग ने विधानसभा चुनाव के लिए पाँचों विधानसभा क्षेत्रों के लिए सामान्य प्रेक्षक और व्यय प्रेक्षकों की नियुक्ति कर दी है। यह प्रेक्षक जिले में आ भी गए हैं और इन्होंने चुनावी व्यवस्थाओं पर नजर रखना शुरू कर दिया है। प्रादेशिक समाचार के लिए शिवपुरी से रंजीत गुप्ता।
विधानसभा चुनाव को देखते हुए प्रदेश में अब तक दो लाख से ज़्यादा लाइसेंसी हथियारों को थाने में जमा कराया गया है। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी वीएल कांताराव ने आज बताया कि चुनाव आचार संहिता होने के बाद से कल तक प्रदेश में तीस हज़ार सात सौ पचपन गैर जमानती वारंट तामील करवाए जा चुके हैं। करीब तीन हज़ार अवैध हथियार जब्त किए गए हैं और दो लाख तिरपन हज़ार पचपन शस्त्र थानों में जमा कराए गए हैं। वहीं संपत्ति विरूपण अधिनियम के तहत सोलह लाख दो हज़ार से ज़्यादा प्रकरण दर्ज किए गए हैं। वाहनों के दुरुपयोग पर दस हज़ार तीन सौ निन्यानवे मामले दर्ज किए गए हैं। विधानसभा आम निर्वाचन के दौरान ग्वालियर ज़िले में केबल चैनलों एवं एफएम रेडियो से प्रसारित कार्यक्रमों पर 24 घंटे नज़र रखी जा रही है। इसके लिए मोती महल स्थित संभागीय जनसंपर्क कार्यालय परिसर में ज़िले के सभी विधानसभा निर्वाचन क्षेत्रों का मीडिया अनुवीक्षण कक्ष स्थापित किया गया है। भारत निर्वाचन आयोग द्वारा नियुक्त व्यय प्रेक्षक आलोक नाग ने कल मीडिया अनुवीक्षण प्रकोष्ठ का औचक निरीक्षण किया। उन्होंने निरीक्षण के दौरान निर्देश दिए कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और एफएम चैनल पर प्रसारित होने वाली हर उस खबर को रिकॉर्ड करें जो प्रथम दृष्टया पेड न्यूज़ नज़र आ रही हो। एमसीएमसी द्वारा खबर को पेड न्यूज़ घोषित किए जाने पर उसका खर्चा प्रत्याशी के खाते में जुड़वाएँ। रेल प्रशासन ने दीपावली त्यौहार के मद्देनजर हबीबगंज और रीवा के मध्य चार स्पेशल ट्रेनें चलाने का निर्णय लिया है। पश्चिम मध्य रेलवे के सूत्रों के अनुसार रेल प्रशासन ने दीपावली के अवसर पर अतिरिक्त भीड़ होने के कारण हबीबगंज रीवा हबीबगंज स्पेशल पूर्णतः वातानुकूलित एक्सप्रेस चलाने का निर्णय लिया है। दीपावली पर्व की शुरुआत आज धनतेरस से हो गई है। धनतेरस पर बर्तन, सोने चांदी के आभूषण सहित अन्य खरीदारी को शुभ माना जाता है। राजधानी भोपाल सहित प्रदेश के विभिन्न जिलों और कस्बों के बाज़ार में रौनक देखी जा रही है। इलेक्ट्रॉनिक कपड़ा, बर्तन और आभूषणों की दुकानों पर बड़ी संख्या में ग्राहक पहुँच रहे हैं। ज़िले की ओंकारेश्वर तीर्थ नगरी में धनतेरस के अवसर पर भगवान कुबेर भंडारी मंदिर परिसर में कुबेर लक्ष्मी महायज्ञ का आयोजन किया गया। हमारे आगरमालवा संवाददाता ने बताया है कि धनतेरस पर बर्तन, कपड़े, वाहन, इलेक्ट्रॉनिक और आभूषणों की दुकानों पर बड़ी संख्या में लोग खरीदारी कर रहे हैं। मंदिरों में भगवान धन्वंतरी की पूजा अर्चना की जा रही है। शिवपुरी से हमारे संवाददाता ने बताया कि धनतेरस के अवसर पर शहर के दुकानदारों ने पहले से ही तैयारियाँ की हैं। दुकानों को सजाया गया है, जिनमें काफ़ी रौनक देखी जा रही है और बड़ी संख्या में खरीदार भी पहुँच रहे हैं। आज बर्तन, सराफा और इलेक्ट्रॉनिक सामान की अच्छी बिक्री हो रही है। शाजापुर, ग्वालियर, सतना, कटनी, गुना सहित प्रदेश के अन्य जिलों से भी धनतेरस उत्सव मनाए जाने की खबरें हैं। धनतेरस के साथ ही दीपावली से जुड़े पाँच पर्वों को देखते हुए मध्य प्रदेश विद्युत वितरण कंपनियों ने बिजली उपभोक्ताओं और आम नागरिकों से सावधानी बरतने की अपील की है। बिजली कंपनी में सभी पटाखा व्यवसायियों, दुकानदारों से अपील की है कि बिजली लाइन के नीचे ट्रांसफार्मर के आसपास दुकानें न लगाएँ, जिससे दुर्घटनाओं से बचा जा सके और सुखद दीपावली मनाएँ।
अब कुछ समाचार संक्षेप में। राज्य शासन ने विधानसभा चुनावों को देखते हुए 28 नवंबर को सार्वजनिक अवकाश घोषित किया है ताकि मतदाता अपने मताधिकार का उपयोग कर सकें। नापतौल विभाग उज्जैन ने दीपावली पर्व के मद्देनजर ज़िले में व्यापारिक संस्थानों की जाँच का अभियान चलाया। इसमें मिठाई, नमकीन, किराना, डेयरी, अनाज एवं सोना चांदी आदि कारोबारियों के कुल 122 प्रतिष्ठानों की जाँच की गई। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान सहित कई मंत्रियों ने आज नामांकन पत्र दाखिल किए। भाजपा की दूसरी लिस्ट में सत्रह और उम्मीदवार घोषित। कांग्रेस की ओर से नेता प्रतिपक्ष अजय सिंह सहित कई प्रमुख नेताओं ने भरे पर्चे। मुरैना ज़िले में पुलिस ने एक वाहन से तीन करोड़ से अधिक रुपए जब्त किए। राजभवन कल से तीन दिनों के लिए आम नागरिकों के लिए खुला रहेगा और धनतेरस के मौके पर आज बाजारों में उमड़ी भीड़, लोगों ने की जमकर खरीदारी। इसके साथ ही प्रादेशिक समाचार का ये बुलेटिन समाप्त हुआ।